हेलो दोस्तों, Drishti IAS के PT revision प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज हम Economy खंड के दूसरे सेगमेंट को लेकर के आपके सामने आए हैं। तो जो दूसरा सेगमेंट है उसमें भी कुछ महत्वपूर्ण और परीक्षा उपयोगी खबरों को यहाँ पर चुना गया है ताकि आप रिवीजन के तहत प्रश्नों को सही तरीके से हल कर सकें। तो जो पहला यहाँ पर न्यूज़ है वह है प्रोजेक्ट बोल्ड। तो जैसा कि यहाँ पर आप इमेज से देख करके समझ पा रहे होंगे कि यह जो प्रोजेक्ट है वह बांस से संबंधित है। इसका जो इंग्लिश में इसको लिखते हैं बी ओ एल डी, यानी bamboo oasis on land in deserts, इसका यह मतलब होता है। क्या है पूरा प्रोजेक्ट देखते हैं। तो खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग यानी के वी आई सी ने मरुस्थलीकरण कम करने के लिए प्रोजेक्ट बोल्ड लॉन्च किया है। यहाँ पर इसका एक उद्देश्य है मरुस्थलीकरण को कम करना। के वी आई सी यानी Khadi and village industries commission, इसकी जो शुरुआत की गई है इसकी शुरुआत राजस्थान के उदयपुर के निचला मांडवा गांव से इसकी शुरुआत की गई है। आगे जो प्लान है वह प्लान है इसको लेह, लद्दाख और अहमदाबाद तक भी ले जाना, ऐसी सरकार की मंशा है। तो प्रोजेक्ट क्या है इस पर बात करते हैं। बहुत ही अहम प्रोजेक्ट है। जैसा नाम आप इसका समझ चुके हैं, bamboo oasis on land in drought, यह राजस्थान के आदिवासियों की आय में इजाफा करना इसका एक मकसद है। यानी यह जो प्रोग्राम है यह अपने तहत दो उद्देश्यों को लेकर के चलता है। इन उद्देश्यों का हम समझें तो पहला उद्देश्य इसमें है आर्थिक और दूसरा है पर्यावरणीय। तो आर्थिक कंटेक्स्ट और पर्यावरणीय कंटेक्स्ट हम दोनों को समझते हैं। एक उद्देश्य हमने ऊपर देखा मरुस्थलीकरण को रोकना, दूसरा कि राजस्थान के जो आदिवासी जो लोग हैं उनकी आय में बढ़ोतरी करना। कैसे करेगा? बांस आधारित अर्थव्यवस्था को मजबूत करना, देखते हैं। तो यह आ, जो स्थानीय लोग हैं उनको आजीविका और स्थानीय उद्योगों को समर्थन देगा। कैसे देगा? देखिए, जो बांस है वह बहुत ही ज़्यादा उपयोगी प्रोडक्ट है, एक तरह से उपयोगी वस्तु है और उपयोगी घास के रूप में, चूंकि बांस का वर्गीकरण घास के रूप में किया जाता है। तो बांस से कई तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। आप टोकरी बना सकते हैं, फर्नीचर बना सकते हैं, गुलदस्ते बना सकते हैं, गमले बना सकते हैं, बहुत सारी उपयोगी चीज़ें आप बना सकते हैं। तो जो ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं, जब वहाँ पर बांस लगाए जाएंगे तो इससे उनको रोजगार भी प्राप्त होगा। इसके अलावा वे खुद से उन चीज़ों को बना करके अपने लिए आय का भी सृजन कर सकेंगे। यही इसका उद्देश्य है। तो जो बंजर भूमि है, ग्राम पंचायत की भूमि पड़ी हुई है, वहाँ पर बांस की कुछ खास किस्मों को लगाने का प्लानिंग किया गया है। इस प्लानिंग के तहत बैम्बूसा टुल्डा और बैम्बूसा पॉलीमोर्फा का उपयोग किया जाएगा। ये खासकर असम से मंगाई गई कुछ किस्में हैं। इसके तहत शुष्क और अर्धशुष्क यानी एरिड और सेमी एरिड क्षेत्रों में बांस आधारित ग्रीन पैचेस बनाए जाएंगे। पैचेस यानी कैसे बनाए जाएंगे? मान लीजिए आपको यहाँ पर बांस लगा हुआ दिख रहा है, कुछ इसी तरह के आप कल्पना कीजिए कि कुछ और बांस के क्षेत्र यहाँ पर लगाए गए हैं कुछ कुछ दूरी पर। तो यह जो स्थिति है यह क्या करेगी कि बांस के पैचेस जब बनाए जाएंगे तो बांस के पैचेस के जरिए डेजर्टिफिकेशन को रोकने का एक प्लान किया गया है। बांस उस जमीन पर जब लगाए जाएंगे तो बांस के अंतर्गत जो जड़ें हैं वे मिट्टी को पकड़ करके रखेंगी, जिससे मिट्टी का कटाव रुकेगा। एक उदाहरण के तौर पर समझ लेते हैं। मान लीजिए कोई भी पेड़ है तो पेड़ कुछ इस तरह से होता है और नीचे उसकी जड़ें मिट्टी के अंदर तक गई होती हैं जो मिट्टी को पकड़ करके रखती हैं। ऐसे में यदि बारिश होगी तो जो पानी की बूंदें हैं वे डायरेक्ट यानी सीधे मिट्टी पर ना पड़कर इस पेड़ की पत्तियों से टकराएंगी और धीरे-धीरे ज़मीन पर आएंगी। अगर हम इसको दूसरी एक स्थिति के तहत समझें, यानी यदि बूंदें सीधे धरती पर पड़ेंगी तो जो मिट्टी है मिट्टी को वो तोड़ेंगी और मिट्टी यहाँ पर सरफेस से अलग होती जाएगी और उछल करके यहीं गिर जाएगी। और जब बारिश के पानी का बहाव आएगा तो सतह के ऊपर की मिट्टी को अपने साथ बहा ले जाएगा। इससे ही भूमि क्षरण या लैंड का डिग्रेडेशन कहते हैं, यानी जो मिट्टी का ऊपरी परत था जिसमें बहुत ज़्यादा उपजाऊ चीज़ें मौजूद थी, खनिज तत्व और पोषक तत्व मौजूद थे, वे पानी के साथ बह गए और मिट्टी कमज़ोर हो गई और रेतीली हो गई इस प्रक्रिया के तहत। वहीं यदि पेड़ या पौधा वहाँ पर कोई लगा होगा, खासकर बांस की बात करें, तो जो जड़ें हैं वे मिट्टी को भी पकड़ करके रखेंगी, प्लस पानी को भी भूमि के अंतर्गत धीरे धीरे जब गिरेगा पानी तो भूमि के अंदर पहुंचेगा और ग्राउंड वाटर रिचार्ज होगा, यानी एक इकोनॉमिकल इम्पैक्ट के साथ साथ हमें एनवायरमेंटल इम्पैक्ट भी देखने को मिलेगा। ये एक अच्छा प्रोजेक्ट है इस लिहाज से भी। तो रेगिस्तानी, शुष्क और सूखाग्रस्त इलाकों में वर्षा से इसीलिए कहते हैं कि अधिक वाष्पन होता है क्योंकि वहाँ पर वनस्पतियाँ मौजूद नहीं होती। ऐसे में सूर्य की किरणें चूंकि सीधी पड़ रही होती है और बारिश के बाद जो मिट्टी में नमी होती है वो सीधे अवशोषित कर ली जाती है, इसलिए मिट्टी से नमी खत्म हो जाती है। यह जो प्रोजेक्ट है इसकी शुरुआत खादी बैम्बू फेस्टिवल के तहत की गई है और खादी बैम्बू फेस्टिवल आज़ादी की चूँकि 75 साल की सालगिरह हम मना रहे हैं, आज़ादी का अमृत महोत्सव उसके तहत आयोजित किया गया था। बांस के बारे में कुछ और बेसिक जानकारी समझ लीजिए कि बांस बहुत ही तेज गति से वृद्धि करते हैं, बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं। तीन साल के बाद इनकी कटाई की जा सकती है और जल संरक्षण और भूमि से वाष्पन कम करने में बांस सहायक हैं। तो जैसा भी हमने डिस्कस किया आप समझ सकते हैं किस तरह से ये मदद करेंगे इसके लिए।
अगली जो न्यूज़ है उसे देखते हैं। अगली न्यूज़ है वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट यानी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट। कौन जारी करता है इसे? इसे आरबीआई जारी करता है। तो ये जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट है ये कब कब जारी की जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। इसको साल में दो बार जारी किया जाता है, यानी वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट को साल में दो बार जारी किया जाता है, इस बात को याद रखिएगा। तो आरबीआई की फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट के अनुसार इसमें कहा गया है कि जो बैंकों का जीएनपीए यानी ग्रॉस एनपीए, एनपीए आप जानते ही हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, तो उन सभी को जोड़ दीजिए तो बन जाएगा ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, तो उसका रेशियो बढ़कर ग्यारह दशमलव दो फीसद हो सकता है, ऐसा बताया गया है। मार्च 2021 का एक डेटा बताता है कि सात दशमलव चार आठ फीसद यह जो जी एन पी ए था यह रहा था। और सी एस बीज यानी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक का सी आर ए आर यानी capital to risk weighted asset ratio, क्या होता है ये सी आर ए आर? इसे ही हम सी ए आर के नाम से भी जानते हैं। सी ए आर यानी कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो। देखिए बैंक जो लोन्स देते हैं, कोई भी बैंक जो ऋण देता है तो किसी भी दिए गए ऋण में रिस्क तो बना ही रहता है कि कोई बैंक जब ऋण देगा तो वह ऋण वापस मिलेगा या नहीं मिलेगा। इस आधार पर बैंक को दिए गए उनके कुल ऋणों ऋणों के अनुपात में अपनी पूंजी से उस जोखिम भरे एसेट्स के लिए, यानी रिस्क वेटेड जो एसेट्स हैं, यानी ऐसे दिए गए लोन्स जिसमें ये संभावना बनी हुई है कि पैसा डूब सकता है, उसके अनु उसके आधार पर एक अनुपात के रूप में, एक प्रतिशत के तौर पर कुछ फंड अपना एलोकेट करना होता है जो उनकी कुल पूंजी से एलोकेट किया जाता है। इससे क्या होता है, इसको सी ए आर के रूप में जानते हैं। इससे होता यह है कि यदि कल को यहाँ पर दिया गया ऋण डूबता है या कुछ और होता है तो जो जमा करता है उनके जमा किए गए पैसों की सुरक्षा एक तरह से सुनिश्चित की जाएगी। यानी कुछ फंड रिस्क के रिस्क को कवर करने के लिए वे बैंक अपने पास रखेंगे। यही प्रावधान यहाँ पर किए गए हैं। ठीक, आगे बढ़े। सी आर ए आर बढ़कर कितना हो गया है, सोलह दशमलव तीन फीसद। यहाँ पर प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो पीसीआर मार्च 2021 में बढ़कर अड़सठ दशमलव आठ छः प्रतिशत रहा। पीसीआर यानी प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो क्या है? देखिए, बैंकों ने इस बात की भी व्यवस्था की है कि जितना भी ऋण आपका एनपीए होगा उसके एवज में आपको कुछ पैसा प्रोविज़न करके रखना है, एक तरीके से आपको अपने पास जमा करके रखना है, उस पैसे का आप किसी और चीज़ में इस्तेमाल नहीं करेंगे या अन्य ऋणों को देने के लिए उस पैसे का बेस के तौर पर इस्तेमाल नहीं करेंगे। यहाँ पर हमने देखा कितना हो गया है, अड़सठ दशमलव आठ छः फीसद। तो एक जो आदर्श स्थिति इसकी मानी गई है पीसीआर की, वह है सत्तर फीसद। याद रखिएगा, अगर सत्तर फीसद हो तो ठीक है, ठीक माना जाता है। सी ए आर जितना ज़्यादा होगा, यानी सी आर ए आर या फिर सी ए आर जितना ज़्यादा होगा, बैंकों की जोखिम से लड़ने की स्थिति यानी जोखिम को संभालने की स्थिति और भी ज़्यादा मजबूत होगी। तो सी ए आर के संबंध में जो बेसल थ्री नॉर्म्स हैं वे क्या कहते हैं? देखिए, रिवीजन क्लास है, एक तरह से आपको रिवीजन करवाया जा रहा है, आप रिवीजन कीजिए और जहां पर आपको डाउट लगे वहां पर आप अलग से फिर से उस टॉपिक को पढ़िए, ठीक है। तो बेसल थ्री नॉर्म्स कहते हैं कि लगभग आठ प्रतिशत आपको सी ए आर रखना है, लेकिन इसके तहत आरबीआई कुछ अलग-अलग बैंकों के हिसाब से इसको नौ प्रतिशत से बारह प्रतिशत तक भी लगा सकता है कि बैंकों को इतना लेकर के चलना है, तो उसके लिए अलग-अलग फॉर्मूले के हिसाब से अलग-अलग बैंकों के लिए जिम्मेदारियां तय की गई है। तो यही इसमें बताया गया है कि कितना इस वक्त स्थिति क्या चल रही है। लेकिन जो भी वर्तमान न्यूज़ होती है, कई बार प्रश्न उनके स्टैटिक पोर्शन से पूछ लिए जाते हैं, तो आपको दोनों चीज़ें पता होनी चाहिए। अगला, वित्तीय स्थिरता और वित्तीय प्रणाली के प्रति जोखिमों के आकलन का उल्लेख किया गया है। जाहिर सी बात है कि जो भी हमारा बैंकिंग सेक्टर है, बैंकिंग सिस्टम है, उसमें जो भी वित्तीय प्रणाली के तौर पर काम करता है, तो उसमें जो उनके जोखिम हैं उनको यहाँ पर एक तरीके से एसेस किया गया है और बताया गया है कि कितना है। तो बैंकों की बाजार में साख का भी पता चलता है, बैंकों की स्थिति का भी पता चलता है। जोखिमों से बचाने के लिए आरबीआई यानी reserve bank of India CRAR निर्धारित करता है। एक पॉइंट ये याद रखिएगा, सवाल में पूछ देगा कि इसको निर-, इसका निर्धारण कौन करता है। पीसीआर हमने अभी पीछे पढ़ा था प्रोविजनिंग वाला, तो बैंकों के फंड्स का एक निर्धारित प्रतिशत है, आप समझ चुके हैं। बैड लोन्स से होने वाले नुकसान की भरपाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो जो भी एनपीए है, जो पैसा आपका एनपीए हो सकता है, उसकी भरपाई के लिए आपको प्रोविजनिंग करनी होती है। जीएनपीए यानी ग्रॉस एनपीए डिफॉल्ट हो चुके सभी लोन्स का कुल मान होता है, यानी बैंक ने अब तक जितने भी लोन दिए हैं और जो एनपीए निर्धारित हो चुके हैं उन सभी को मिलाकर के ग्रॉस एनपीए कहा जाता है।
प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना, जो खास तौर से दिख भी रहा है कि खनिज क्षेत्र से जुड़ी हुई है, क्या विशेष बातें हैं इसमें जो हमें जाननी चाहिए? इसके लिए कुछ बातें अभी निकल करके सामने आई हैं। इसमें बताया गया है कि क्या स्थिति इस वक्त बनी हुई है इस योजना की। इसको हम दो चीज़ों से जोड़ करके अभी समझेंगे। तो इसमें बताया गया है कि वर्तमान में 22 राज्यों ने प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना को अपना लिया है। 22 राज्यों ने अपना लिया है। इन राज्यों के, इन 22 राज्यों के 600 जिलों में जिला खनिज फाउंडेशन का गठन किया गया है। दो बातें हैं यहाँ पर, एक प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना, दूसरा जिला खनिज फाउंडेशन का गठन किया गया है। दोनों को अभी मिलाकर समझते हैं। जिला खनिज फाउंडेशन एक सांविधिक निकाय है, यानी इसका जो गठन है वह किसी कानून के तहत किया गया है। कौन सा कानून है? तो ये कानून ये वाला है, mines and minerals development and regulation act 1957। तो खनन कार्यों से प्रभावित लोगों के लिए कल्याणकारी काम करना इसका उद्देश्य है। अब दोनों बातों को समझते हैं। एक योजना है प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना, यानी पी एम ट्रिपल के वाई 2015 में शुरू हुई थी। इस योजना के तहत खनिज क्षेत्र में, खनिज क्षेत्र में काम करने वाले जो वर्कर्स हैं उनके तहत कल्याणकारी उपाय किए जाने हैं, ठीक। लेकिन इस योजना में जो फंड का इस्तेमाल किया जाएगा वह फंड आएगा जिला खनिज फाउंडेशन के तहत कलेक्ट किए गए फंड का ही यहाँ पर इस्तेमाल होगा। दोनों बातें जुड़ चुकी हैं। तो खनन क्षेत्र से प्रभावित लोगों के कल्याण के लिए ये योजना भी लाई गई है और एक जो फंड है जिला, जिला खनिज फाउंडेशन का फंड, इसका ही इस योजना में इस्तेमाल किया जाएगा। माइनिंग के दौरान और बाद में जो प्रभाव पड़ते हैं काम करने के लिए, उनको प्रभावों को कम करने का प्रयास किया जाएगा। इसमें क्या कौन-कौन सी बातें शामिल हो सकती हैं, जैसे स्वास्थ्य, आर्थिक स्थिति उनकी, सामाजिक स्थिति, जिस भी तरीके के प्रभाव उनको पड़ेंगे तो उनके लिए एक तरीके से सुरक्षा उनको देने का यहाँ पर उपाय किया जा रहा है। और लोगों की सतत आजीविका को बढ़ाने पर भी ध्यान दिया गया है, यानी लोगों की बीच-बीच में उनको काम मिल रहा है, बीच में काम नहीं मिल रहा है, तो एक तरीके से इसका भी एक उपाय करने का यहाँ पर प्रयास किया जा रहा है। अगली है reach for the sun report. Reach for the sun report देखते हैं क्या है। तो भारत के ऊर्जा स्रोतों पर कार्बन ट्रैकर, कार्बन ट्रैकर की एक रिपोर्ट आई है, reach for the sun. Carbon tracker कहाँ की है? यूके की, यूनाइटेड किंगडम की। कार्बन ट्रैकर एक स्वतंत्र थिंक टैंक है और इन्होंने भारत के ऊर्जा क्षेत्र से संबंधित जो सेक्टर्स हैं उस पर सर्वे करके कुछ जानकारी दी है।
ये जो जानकारी है इन्होंने भारत के ही council on energy environment and water यानी CEEW के सहयोग से दी है और यह एशिया के कुछ बहुत बड़े not for profit policy research institutions में से एक है। क्या बताया है इन्होंने? इन्होंने कहा है कि 2018 में जीवाश्म ईंधन के जरिए इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की डिमांड ज़्यादा थी। 2018 में इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की डिमांड जीवाश्म ईंधन के जरिए ज़्यादा थी। 2019 और 20 में इस मांग में गिरावट आई, लेकिन विद्युत आपूर्ति के लिए जीवाश्म ईंधन की मांग आगे बढ़ सकती है। हम अपनी इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड को पूरा करने के लिए आगे इसका उपयोग बढ़ा सकते हैं। भारत की ऊर्जा क्षमता में रिन्यूएबल एनर्जी का 37% योगदान है, यानी जितना हम कुल एनर्जी का उपयोग कर रहे हैं उसमें 37% रिन्यूएबल एनर्जी है। 2010 में सौर ऊर्जा से 20 गीगावाट बिजली बनाई जा रही थी, उससे भी कम। 2021 तक आते आते सौर ऊर्जा की जो हिस्सेदारी उसको बढ़ाया गया है और 96 गीगावाट तक ले जाया गया है। सौर ऊर्जा की हिस्सेदारी यानी बढ़ाई गई है 2021 तक 96 गीगावाट तक उसको ले गए हैं हम। अगर इसी में हम और बाकी की चीज़ों को जोड़ दें, जैसे पवन ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा, जल से संबंधित जल शक्ति वाली ऊर्जा, तो ये कितना हो जाता है? इसमें रिन्यूएबल टोटल जो भागीदारी है रिन्यूएबल एनर्जी की वह हो जाती है 142 गीगावाट। जो हमने पीछे संस्था की बात की थी CEEW जो भारत वाली है, वह संसाधनों के उपयोग, पुनर्प्रयोग और दुरुपयोग पर डेटा का एनालिसिस करती है। ठीक, ये थी वाली न्यूज़। अब बात करते हैं अगली और महत्वपूर्ण न्यूज़ की जो आरबीआई से जुड़ी हुई है। इसमें स्कीम की चर्चा है, रिटेल डायरेक्ट स्कीम। तो रिटेल डायरेक्ट स्कीम किससे संबंधित है देखते हैं। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज पर, यहाँ पर इसका उत्तर हमें मिल जाता है। सरकारी प्रतिभूतियों पर आरबीआई की एक नई आरबीआई रिटेल डायरेक्ट स्कीम लाई गई है। यह वन स्टॉप सॉल्यूशन की तरह काम करेगी, यानी अब रिटेलर्स सीधे इन प्रतिभूतियों में निवेश कर सकेंगे। अभी तक रिटेलर्स के लिए डायरेक्ट इस तरह की प्रतिभूतियों में निवेश करने की सुविधा नहीं थी। रिटेलर्स का मतलब क्या हुआ? ऐसे निवेशक जो अलग-अलग तौर पर यानी सिंगल यानी अकेले भी निवेश करते हैं, कोई बड़ी बड़ी संस्था के तहत निवेश नहीं करते हैं, इसमें आप और हम भी शामिल हो सकते हैं। तो रिटेलर इन्वेस्टर्स इस पर अब सीधे जाकर के निवेश कर सकेंगे। तो लोग आरबीआई के साथ एक ऑनलाइन पोर्टल के जरिए retail direct gilt account open कर पाएंगे। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जाइए और आरबीआई के साथ ऐसा एक अकाउंट ओपन करके इनकी खरीद बिक्री आप कर सकेंगे। गिल्ट अकाउंट क्या होते हैं पूछ सकता है।
गिल्ट अकाउंट का संबंध दरअसल सरकारी प्रतिभूतियों को रखने और इनके रखरखाव से है। तो क्वेश्चन पूछ लेगा गिल्ट अकाउंट किससे संबंधित है, आपको पता होना चाहिए। तो पोर्टल के जरिए सरकारी प्रतिभूतियों के प्राइमरी इशुएंस को एक्सेस किया जा सकेगा, यानी इनका एक्सेस मिलेगा। जब भी कोई सरकारी प्रतिभूति आएगी, जिसे हम जानते हैं आम भाषा में आईपीओ, यानी प्राइमरी ऑफरिंग कहते हैं इसको। स्टॉक्स का बिक्री के लिए जब पहली बार रिलीज होना, यानी आईपीओ में भी यही होता है, तो जैसे ही आएंगे इसको भी खरीदा जा सकेगा। तो ये एक नई सुविधा आरबीआई लेकर के आया है रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में। सरकारी प्रतिभूतियां कुछ खास तरह के इंस्ट्रूमेंट्स होती हैं जिनका व्यापार किया जा सकता है। इसमें क्या-क्या शामिल होता है? इसमें जैसे treasury bills, cash management bills, dated G securities, जिन्हें हम जी सेक भी कहते हैं। ये प्रतिभूतियां सरकार की लायबिलिटीज़ को बताती हैं। तो सरकार को जब फंड्स की ज़रूरत होती है तो सरकार ऐसी प्रतिभूतियां जारी करती है। तो सरकार की कितनी देनदारी बाकी है, यानी सरकार को कितना पैसा देना है, उसकी जानकारी यहाँ से मिलती है। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ है भारत का टेक्सटाइल क्षेत्र, यानी भारत का कपड़ा क्षेत्र। इसमें क्या-क्या अपडेट्स आए हैं? तो हाल ही में भारत के टेक्सटाइल सेक्टर से रिलेटेड कुछ नई जानकारियां निकल के आई हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, उनको देखते हैं। जो वस्त्र क्षेत्र यानी टेक्सटाइल सेक्टर है, यह भारत के सबसे पुराने उद्योगों में से एक है। इसका जीडीपी में योगदान देखें तो 2.3% यह जीडीपी में योगदान देता है। इंडस्ट्रियल आउटपुट में सात फीसद का इसका योगदान है, यानी कई तरह की जो इंडस्ट्रीज हैं उसमें इस क्षेत्र का योगदान सात फीसद है। आयात से होने वाली आय में इसकी हिस्सेदारी बारह परसेंट है, यानी हम जितना एक्सपोर्ट करते हैं उससे जो आय प्राप्त होती है, कुल आय, उसमें बारह फीसद हिस्सेदारी इसकी बताई गई है। टेक्सटाइल उद्योगों में 45 मिलियन से ज़्यादा लोग कार्य कर रहे हैं या कार्यरत हैं या रोजगार प्राप्त करते हैं। कॉटन और जूट, कॉटन और जूट उत्पादन के मामले में भारत दुनिया में पहले स्थान पर है। क्वेश्चन बन जाए तो बता दीजिएगा कि हाँ, हम पहले स्थान पर ही हैं। दुनिया का छठा सबसे बड़ा टेक्निकल टेक्सटाइल उत्पादक भी है भारत। टेक्निकल टेक्सटाइल उत्पादक यानी तकनीक से संबंधित जितने तकनीकों का इस्तेमाल किया गया है कपड़े के उत्पादन के क्षेत्र में, तो उसमें छठा नंबर है हमारा। जो तकनीक का इस्तेमाल किया गया था 1999 में technology upgradation fund scheme launch की गई थी। इससे जुड़ी कुछ योजनाओं को भी देखते हैं। तो ये स्कीम 1999 में आई थी, जो तकनीक को अपडेट करने के लिए लाई गई थी। जो पुरानी हैंडलूम वाली तकनीकें थी जिसमें हाथ से इस्तेमाल किया जाता था, उनको बदल करके मशीनों का इस्तेमाल शुरू किया गया। इसी स्कीम को 2015 में फिर से सुधारा गया, अमेंडमेंट इसमें किया गया। तो 2015 का अमेंडमेंट है।
इसमें एक और जो स्कीम है वह है एस I T P यानी scheme for integrated textiles park. ये छोटी और मझोली इका, इकाइयों के लिए उपयोग में लाई गई है। 2005 में यह स्कीम शुरू हुई थी और 2017 से 2020 के लिए scheme for capacity building in textile sectors को लाया गया है। समर्थ नाम आपने सुना होगा, एक समर्थ योजना है, इसे ही कहते हैं scheme for capacity building in textile sectors, यानी कपड़े कपड़ा क्षेत्र में लोगों को शामिल करने के लिए उनकी क्षमता निर्माण, यानी उसको उनको स्किल्स सिखाना और चीज़ों से उनको ट्रेंड करना, अवगत कराना। तो समर्थ स्कीम अगर पूछ ले किससे संबंधित है, टेक्सटाइल सेक्टर से संबंधित है। पावर टैक्स इंडिया, स्किल समग्र प्रोग्राम, जूट आई केयर जैसी कुछ अन्य योजनाओं का संबंध भी टेक्सटाइल सेक्टर से ही है। ठीक, अगला देखते हैं, अगली न्यूज़। कृषि अवसंरचना कोष में संशोधन किया गया है। कृषि से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन 2020 की पीटी परीक्षा में पूछे गए थे, तो कृषि भी एक नया सेक्टर बनता जा रहा है, हम उससे संबंधित कुछ अपडेट देख लेते हैं। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड में कुछ बदलाव किए जा रहे हैं, जैसे योजना की अवधि को 10 साल से बढ़ाकर 13 साल कर दिया गया है। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड केंद्रीय क्षेत्र की एक योजना है जो फंड के लिए योग्यता के दायरे को इसमें बढ़ाया गया है। दरअसल यह जो कृषि से संबंधित इकाइयां हैं उनको ऋण देती है ताकि वे अपनी फसलों के उत्पादन से लेकर उनके रखरखाव तक के लिए तैयार हो सके। तो इसमें राज्य एपीएमसी यानी राज्य की जो मंडियां हैं, राष्ट्रीय और राज्यीय कोऑपरेटिव कोऑपरेटिव फेडरेशंस को इसके तहत शामिल किया गया है जो इस फंड्स को प्राप्त कर सकती हैं। एपीएमसी के हर एक प्रोजेक्ट को दो करोड़ रुपए तक के लोन पर ब्याज में अनुदान दिया जाता है, यानी आप लोन ले लीजिए, आपने जितना भी लोन लिया उस पर लगने वाले ब्याज पर आपको अनुदान दिया जाएगा सरकार की तरफ से। वित्तीय सुविधा को 2025-26 तक के लिए चार साल से बढ़ाकर छः साल कर दिया गया है। एआईएफ मध्यम अवधि की एक ऋण वित्तीय सहायता योजना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछ सकता है दीर्घावधि की है, लघु अवधि की है या मध्यम अवधि की है। तो मध्यम अवधि की एक ऋण वित्तीय सहायता योजना है। इसमें कटाई के बाद प्रबंधन के लिए, ये इसकी खास बात है, जब फसल कट जाती है तो उसके मैनेजमेंट के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देना इसके विशेष उद्देश्यों में शामिल है कि फसल कटाई के बाद हम उसको स्टोर कैसे करें ताकि वो कम से कम खराब हो। ठीक, अगली देखते हैं हमारी न्यूज़। अगली न्यूज़ है प्लेटफॉर्म वर्कर्स। तो प्लेटफॉर्म वर्कर्स से जुड़ी कुछ अपडेट्स आए हैं, एक नया कानून बनाया गया है, क्या-क्या उसमें बातें शामिल हैं देख लेते हैं। इसका नाम है कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी 2020, पहले बिल के तौर पर लाया गया था, उसके बाद इसे पारित किया जा चुका है।
प्लेटफॉर्म वर्क को परंपरागत रोजगार की श्रेणी से अलग रूप से परिभाषित करने का यहाँ पर प्रयास किया गया है। यानी प्लेटफॉर्म वर्क उसको परंपरागत एम्प्लॉयर एम्प्लॉय व्यवस्था से अलग करने की यहाँ पर बात कही गई है। कैसे? एक सामान्य कंपनी में यदि कोई व्यक्ति जाता है, उसकी ज्वाइनिंग होती है, उसके आधार पर वो काम करता है। लेकिन आज के समय मॉडर्न तकनीक में, डिजिटल होती दुनिया में लोग अलग तरीके से कुछ काम करने लगे हैं। जैसे एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए व्यक्ति या संस्थाएं लोगों को सेवाएं मुहैया कराती हैं। मान लीजिए कोई एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है या कोई एक संस्था है, उसने अपना कोई वर्क असाइन करना चाहता है, वो कोई काम देना चाहता है, मुझे कुछ काम की ज़रूरत है, मैंने उसका काम लिया, दो चार पाँच दिन दस दिन का जितने भी दिन का फ्रीलांस के तौर पर वो जो काम था वो काम किया गया, उसकी पेमेंट हो गई, अब मेरा उससे कोई लेना देना नहीं, यानी मेरा एक तरीके से प्लेटफॉर्म वर्क था। तो इसको ही हम सामान्य जो कंपनी और उसका एक जो एम्प्लॉयर था, जो रोजगार दे रहा था, जो एम्प्लॉय था रोजगार कर रहा था, उससे इसको अलग करने की कोशिश की गई है। इसकी आलोचना भी हमें बीच में देखने को मिली, जैसे प्लेटफॉर्म वर्क एसोसिएशन द्वारा उन्होंने कहा कि यह जो प्लेटफॉर्म वर्कर्स के लिए लाया गया है यह गिग वर्कर्स और असंगठित रोजगार से अलग नहीं करता इसको। चीज़ें थोड़ी कंफ्यूजिंग हो रही हैं, अभी आसान कर लेते हैं। तो इस कोड में आधारभूत कल्याणकारी उपायों के लिए केंद्र सरकार ने प्लेटफॉर्म एग्रीगेटर्स और वर्कर्स की संयुक्त जिम्मेदारी की बात कही है। प्लेटफॉर्म एग्रीगेटर यानी वह संस्था जो मध्यस्थ के रूप में काम कर रही है और लोगों को, यानी जिसको नौकरी चाहिए, जिसको काम चाहिए, उसको जोड़ रही है काम देने वाले से, तो उसकी जिम्मेदारी, केंद्र सरकार की जिम्मेदारी, साथ ही वर्कर्स की जिम्मेदारी को जोड़ने की बात करता है। लेकिन यहाँ पर यह स्पष्ट नहीं किया गया है कि उसमें जो स्टेक होल्डर्स हैं, एग्रीगेटर, वर्कर्स या केंद्र सरकार, उसमें किसकी कितनी जिम्मेदारी होगी। तो दो पॉइंट आए थे, एक आया था गिग वर्कर्स। तो हर किसी भी कंपनी में कुछ ऐसे काम होते हैं जिन्हें स्थायी कर्मचारियों के बजाय अस्थायी कर्मचारियों के जरिए करवाया जा सकता है। इसमें कंपनियां काम के आधार पर भुगतान करती हैं। यानी मान लीजिए किसी कंपनी को किसी व्यक्ति को कुछ काम देना है, लेकिन उसके पास इतना काम नहीं है कि वह पूरे महीने उसको काम दे सके या फिर उसको नियमित आधार पर वेतन दे सके, और वह व्यक्ति भी कुछ समय तक साइन अपने ज़रूरत के हिसाब से काम लेना चाहता है और कंपनी से बंधना नहीं चाहता, तो उस आधार पर जो वर्कर्स है उन्हें गिग वर्कर्स के रूप में जाना जाता है। और ऐसे ही अस्थायी जो लोग कार्य करते हैं, अस्थायी रोजगारों में जुड़े हुए हैं, उन्हीं से बनने वाली जो Economy है, आपने गिग Economy शब्द का नाम सुना होगा। तो गिग Economy या गिग अर्थव्यवस्था, इन्हीं लोगों से मिलकर के बनती है। तो गिग वर्कर्स और प्लेटफॉर्म वर्कर्स में लगभग यही समानता है कि प्लेटफॉर्म वर्कर भी फ्रीलांस के तौर पर कार्य करते हैं, वहीं गिग वर्कर्स भी एक तरीके से अस्थायी तौर पर कार्य करते हैं। लेकिन उनका यही कहना था एसोसिएशन का कि इन दोनों के बीच में स्पष्टता लाई जाए। तो ये थी आज की हमारी न्यूज़, जिसे आप इस सेक्शन की यानी इकोनॉमी के सेकंड जो पार्ट है उसकी अंतिम न्यूज़ कह सकते हैं। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ अन्य बहुत महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, सेफ रहिए। शुक्रिया।